नमस्कार दोस्तों, pradosh vrat के शुभ दिवस पर आप सभी को हमारी ओर से मंगल कामनाएं। दोस्तों, आप में से कुछ लोगों के माइंड में चल रहा होगा कि ये pradosh vrat क्या है और कब किया जाता है। प्रत्येक पक्ष की त्रयोदशी के व्रत को pradosh vrat कहते हैं। सूर्यास्त के बाद रात्रि के आने से पूर्व का जो टाइम होता है उसको प्रदोष काल कहा जाता है। इस व्रत में महादेव भोले शंकर की पूजा की जाती है दोस्तों, और प्रातः काल स्नान करके भगवान शिव की बेलपत्र, गंगाजल, अक्षत, धूप और दीप सहित पूजा की जाती है। संध्या काल में पुनः स्नान करके इसी प्रकार शिव जी की पूजा करनी चाहिए। इस प्रकार pradosh vrat करने से व्रती को पुण्य की प्राप्ति होती है। दोस्तों, pradosh vrat कलयुग में अति मंगलकारी और शिव कृपा प्रदान कराने वाला व्रत है। स्त्री और पुरुष जो भी अपना कल्याण चाहते हों वो इस व्रत को रख सकते हैं। pradosh vrat करने से हर प्रकार का दोष मिट जाता है दोस्तों, और सभी प्रकार की कामनाएं सिद्ध होती हैं। कहते हैं कि भगवान के भक्त थे श्री सूत जी। उन्होंने कहा था कि कलयुग में जब भी मनुष्य धर्म का आचरण छोड़कर अधर्म की राह पर जा रहा होगा और हर तरफ अन्याय का बोलबाला होगा, उस वक्त प्रदोष ही व्रत ऐसा एक व्रत होगा जो मानव को शिव कृपा का पात्र बनाएगा और उत्तम लोक की प्राप्ति कराएगा। दोस्तों, यदि आप विधिवत pradosh vrat में पूजन कराना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट www.askganesha.com पर जाकर हमारी ऑनलाइन पूजा सेवाओं का लाभ उठा सकते हैं। इसके साथ ही दो अनमोल वचन कहते हुए आपसे विदा लेते हैं दोस्तों कि आजकल के इस कलयुग में हर इंसान दुखी है। हालांकि वो अपनी खुशी के लिए सब कुछ करता है, मकान बदलता है, वस्त्र बदलता है, संबंध भी बदलता है, पर फिर भी दुखी रहता है। जानते हैं क्यों? क्योंकि वह अपना स्वभाव नहीं बदलता दोस्तों। इसी बात को अगर मैं शायरी में कहूँ तो कुछ यूं होगा, जरा ध्यान दीजिएगा। उम्र भर गालिब यही करता रहा कि उम्र भर गालिब यही करता रहा, धूल चेहरे पर थी और आईना साफ करता रहा। धन्यवाद दोस्तों।
गणपतये नमः।